नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियोजन नीति को लेकर उठे विवाद पर डैमेज कंट्रोल करने में जुटी सरकार। नियोजन नीति को लेकर छात्रों में जो नाराजगी है वह भारी पड़ सकता है, इसलिए डैमेज कंट्रोल की कोशिश शुरू हो गई है। बता दें, नियोजन नीति में संशोधन कर छात्रों के साथ साथ विपक्ष के निशाने पर इन दिनों Hemant सरकार है। सरकार के द्वारा बार बार यह भी संकेत दिया जा रहा है कि नियोजन नीति में संशोधन तत्कालीन व्यवस्था है जिसके तहत नियुक्ति प्रक्रिया को शुरू की गई है। सरकार के इस संकेत को सत्तारूढ़ दल के नेता छात्रों के आंदोलन से होने वाले डैमेज को रोकने के लिए एक ढाल के रूप में मान रहे हैं। इन सब के बीच छात्रों के द्वारा आगामी 8 अप्रैल को मुख्यमंत्री आवास और 10 अप्रैल को Jharkhand बंद की घोषणा कर सरकार के लिए मुसीबत खड़ी कर दी गई है। भविष्य में इससे होने वाले राजनीतिक नफा नुकसान को लेकर सत्तारूढ़ दल के अंदर मंथन चल रहा है। जानकारी के मुताबिक सरकार द्वारा Jharkhand बंद को टालने के लिए कुछ मंत्री और विधायकों को विशेष रूप से जिम्मेदारी दी गई है और यह भी कहा गया है कि छात्र संगठनों से बातचीत कर बीच का रास्ता निकालने की कोशिश की जाए। इसके अलावे उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीयता और नियोजन नीति को लेकर सरकार द्वारा पिछले दिनों उठाए गए कदम और फैसले को प्रभावी ढंग से राज्य की जनता को बताने का अभियान चलाने का भी सत्तारूढ़ दल के द्वारा योजना बनाई जा रही है। कोरोना के 12 नए मरीज, राज्य में एक्टिव केस इक्यावन। Jharkhand में कोरोना धीरे धीरे फिर पांव पसार रहा है। बुधवार को राज्य में 12 नए संक्रमित मरीज मिले हैं, जिसके बाद पूरे राज्य में एक्टिव मरीजों की संख्या बढ़कर इक्यावन हो गई। वर्तमान में Ranchi, देवघर, dumka, पूर्वी सिंहभूम, हजारीबाग, खूंटी, लातेहार, लोहरदगा और रामगढ़ में कोरोना के एक्टिव संक्रमित मरीज हैं। Ranchi में बुधवार को दो नए मरीज मिले हैं। इसके साथ ही Ranchi में अब एक्टिव मरीजों की संख्या चौदह हो गई। सबसे अधिक तेजी से Ranchi और जमशेदपुर में मरीज पाए जा रहे हैं। हालांकि किसी भी मरीज की स्थिति कोरोना के कारण बहुत खराब नहीं हुई है। बता दें, Ranchi सहित पूरे राज्य में वर्तमान में एक भी कोरोना मरीज की स्थिति गंभीर नहीं है। विशेषज्ञों ने बताया है कि कोरोना के लक्षण के मरीज बड़ी संख्या में ओपीडी में पहुंच रहे हैं, पर कोई भी जांच कराने को तैयार नहीं हो रहा है। जैक बोर्ड मैट्रिक और इंटर की कॉपियों की जांच 21 अप्रैल से। Jharkhand अधिविद्य परिषद की मैट्रिक और इंटर की परीक्षा समाप्त होने के बाद अब कॉपियों के मूल्यांकन की बारी है। इसके लिए जैक ने 21 अप्रैल से राज्य भर के सड़सठ केंद्रों पर कॉपियों की जांच की तैयारी में है, ताकि समय पर परीक्षा का परिणाम जारी किया जा सके। बता दें, जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर की परीक्षा समाप्त हो गई। 14 मार्च से 5 अप्रैल तक राज्य भर में आयोजित इस परीक्षा के अंतिम दिन इंटरमीडिएट की परीक्षा हुई। परीक्षा समाप्त होने के बाद परीक्षार्थियों में बेहद खुशी नजर आई। बता दें, जैक बोर्ड ने कॉपियों के मूल्यांकन के लिए Ranchi सहित पूरे राज्य भर में सड़सठ मूल्यांकन केंद्र बनाए हैं, जहां 21 अप्रैल से कॉपियों की जांच होगी।
बता दें, राजधानी Ranchi की बात करें तो जिला स्कूल सहित सात स्कूलों में कॉपियों की जांच होगी, जिसके लिए जैक जोर शोर से तैयारी में जुटा है। कॉपियों के मूल्यांकन के लिए जैक ने निर्देश जारी करते हुए सभी परीक्षकों और मूल्यांकन केंद्र के प्रधानों को आवश्यक एहतियात बरतने का निर्देश दिया है। Jharkhand कैबिनेट की बैठक आज छात्रों की नज़र। सरकार पर नियोजन नीति के मुद्दे पर दबाव बनाने की कोशिश में जुटे विभिन्न छात्र संगठनों की नज़र गुरुवार को होने वाली कैबिनेट की बैठक पर है। उन्हें उम्मीद है कि राज्य सरकार के द्वारा कैबिनेट की बैठक में छात्रों के हित को ध्यान में रखते हुए जरूर कुछ बड़ा फैसला लिया जाएगा। हालांकि छात्र नेताओं का मानना है कि विधानसभा घेराव से पहले जिस तरह से छात्रों को बरगलाने की कोशिश सरकार के द्वारा की गई, वह इस बार नहीं होगा। राज्य भर के छात्र संगठित हैं और विधानसभा घेराव के दौरान हमने अपनी ताकत का एहसास सरकार को करा दिया है। यदि साठ चालीस का फार्मूला सरकार वापस नहीं लेती है तो 8 अप्रैल को सीएम आवास घेराव के दौरान ही पता चल जाएगा कि 10 अप्रैल को Jharkhand बंद कैसा होगा। कुर्मी समाज का आंदोलन से गुरुवार को कई ट्रेनें रद्द। आदिवासी कुर्मी समाज की ओर से अनिश्चितकालीन रेल चक्का जाम के बाद रेलवे द्वारा बुधवार को कई ट्रेनों को रद्द किया गया था। टाटा नगर और खड़गपुर स्टेशन के बीच, खेमासोली स्टेशन के पास और टाटा नगर आद्रा स्टेशन के बीच कुस्तौर स्टेशन के पास कुर्मी समाज रेल ट्रैक पर बैठकर आंदोलन कर रही है। आदिवासी कुर्मी समाज द्वारा आंदोलन के कारण रेलवे ने गुरुवार को भी कई ट्रेनों को रद्द और कई को रूट में बदलाव करने का फैसला लिया है। इसको लेकर रेलवे ने नोटिफिकेशन जारी किया है। संगठित आपराधिक गिरोह पर नकेल के लिए विशेष अभियान शुरू। Jharkhand में सक्रिय संगठित आपराधिक गिरोह जब तक नेस्त नाबूद नहीं हो जाते तब तक उनके खिलाफ कार्रवाई जारी रहेगी। इस कार्रवाई में एटीएस भी पुलिस के साथ काम करेगी। Jharkhand के डीजीपी अजय सिंह और डीजी सीआईजी अनुराग गुप्ता संगठित आपराधिक गिरोहों के खिलाफ चल रही कार्रवाई की खुद मॉनिटरिंग कर रहे हैं। बुधवार को भी पुलिस मुख्यालय में प्रभावित जिलों के पुलिस अधीक्षकों के साथ बैठक कर डीजीपी ने गैंग्स के खिलाफ चल रही कार्रवाई की समीक्षा की। बता दें, Jharkhand पुलिस के आईजी अभियान अमोल होमकर ने बताया है कि Jharkhand में संगठित आपराधिक गिरोह और उनसे प्रभावित जिलों को लेकर सीआईडी और एटीएस ने एक साथ अभियान शुरू किया। बुधवार को राज्य पुलिस मुख्यालय में डीजीपी अजय कुमार सिंह ने सीआईडी, एटीएस और संगठित आपराधिक गिरोहों से सर्वाधिक प्रभावित जिलों Ranchi, धनबाद, रामगढ़, जमशेदपुर, बोकारो, पलामू के एसपी और डीआईजी स्तर के अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की। Jharkhand में लूट व भ्रष्टाचार में लिप्त है सरकार, रघुवर दास। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सह पूर्व सीएम रघुवर दास ने कहा है कि वर्तमान में Jharkhand में लूट व भ्रष्टाचार की सरकार चल रही है। इस सरकार को हटाने के लिए हमें एकजुट होना होगा। आगामी चुनाव में इस सरकार का खात्मा हो जाएगा और Jharkhand में एक बार फिर डबल इंजन की सरकार आएगी। रघुवर दास हेरहंज प्रखंड के आराहारा ग्राम में भाजपा के द्वारा आयोजित जन चौपाल कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे।
जन चौपाल का नेतृत्व भाजपा जिला अध्यक्ष हरिकृष्ण सिंह व पूर्व विधायक प्रकाश राम ने संयुक्त रूप से किया। इससे पहले पूर्व मुख्यमंत्री का माल्यार्पण एवं अंग वस्त्र भेंट कर सम्मानित किया गया। प्रदेश प्रभारी के बयान को बन्ना गुप्ता ने बताया अभिभावक की बात। Jharkhand कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे ने मंगलवार को एक अखबार के कार्यक्रम में कहा था कि राज्य में चल रही हेमंत सोरेन सरकार में कांग्रेस कोटि के सभी मंत्रियों का परफॉर्मेंस संतोषजनक नहीं है। बता दें, प्रदेश कांग्रेस प्रभारी और राष्ट्रीय महासचिव अविनाश पांडे के बयान पर जब स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता से सवाल किया गया तो उन्होंने कहा है कि हमारे प्रभारी को मंत्रियों से और अधिक अच्छा करने की उम्मीद है। चारों मंत्री पार्टी के कार्यकर्ता हैं, पार्टी का जो आदेश निर्देश होगा उसका पालन करेंगे। उन्होंने कहा है कि वे पार्टी के कार्यकर्ता हैं, कोई चक्रवर्ती सम्राट नहीं है कि हमेशा हेल्थ विभाग उनके नाम ही रहेगा। इसी बहाने उन्होंने पीएम मोदी पर भी तंज कसा है कि वे हमेशा प्रधानमंत्री रहेंगे, यह जरूरी नहीं है। कुर्मी समाज के रेल रोको से पंचानवे ट्रेनें हुई रद्द। कुर्मी समाज अपनी मांगों को लेकर रेल रोको आंदोलन छेड़ रखा है। इस आंदोलन के कारण रेल यात्रियों की परेशानी खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। रेलवे ने बुधवार को 48 ट्रेनों को रद्द करने के बाद गुरुवार को पंचानवे ट्रेनों को रद्द करने का नया आदेश जारी कर दिया है। पंचानवे रद्द ट्रेनों में तैंतालीस ट्रेनें चक्रधरपुर रेल मंडल से होते हुए गुजरती है। कुर्मी समाज के आंदोलन के आगे रेलवे का ट्रेन परिचालन पूरी तरह चरमराता हुआ नजर आ रहा है। ट्रेनों के नहीं चलने के कारण रेल यात्रियों को गुरुवार को भी परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। बता दें कि कुर्मी समाज केंद्र सरकार से एसटी का दर्जा देने की मांग कर रहे हैं। गढ़वा जिले के राशन दुकानों में तौल में हेरा फेरी का खेल। गढ़वा जिले में जन वितरण प्रणाली के तहत राशन वितरण में भारी गड़बड़ी देखने को मिलती रही है। गोदाम से लेकर पीडीएस दुकानदारों तक कम राशन देने का खेल धड़ेल से जारी है। गोदाम से डीलरों को कम राशन दिया जाता है, वहीं डीलर गोदाम से कम राशन दिए जाने की बात कहकर लाभुकों को भी कम राशन देते हैं। लाभुकों के अनुसार पीडीएस डीलर हर लाभुक के राशन में करीब एक से दो किलो की सेंधमारी करते हैं। देश के 112 जिलों में गढ़वा ने हासिल किया बाईसवां स्थान। गढ़वा वासियों के लिए एक खुशी की खबर है। बता दें, Jharkhand के उन्नीस आकांक्षी जिलों में गढ़वा ने सातवां स्थान हासिल किया है। इसके साथ ही गढ़वा ने देश के 112 आकांक्षी जिलों में बाईसवां स्थान हासिल किया है। आकांक्षी जिलों को लेकर विभिन्न इंडिकेटर पर किए गए कार्यों को लेकर बुधवार को मासिक परफॉर्मेंस रिपोर्ट के आधार पर उपायुक्त शेखर जमुआर ने कलेक्ट्रेट के सभागार में समीक्षा बैठक की। इसमें मुख्य रूप से स्वास्थ्य, न्यूट्रिशन और शिक्षा को लेकर निर्धारित विभिन्न इंडेक्स की समीक्षा की गई।
बीजेपी की चौवालीसवां स्थापना दिवस मनाने की तैयारी पूरी। भारतीय जनता पार्टी का चौवालीसवां स्थापना दिवस गुरुवार को मनाया जाएगा। प्रदेश स्तर से लेकर बूथ स्तर तक इसे धूमधाम से मनाने की तैयारी है। इस अवसर पर कई प्रकार के कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे, जिसमें कार्यालय एवं घरों पर पार्टी का झंडा लगाना, प्रधानमंत्री और राष्ट्रीय अध्यक्ष का टीवी, रेडियो आदि के माध्यम से संबोधन सुनना और दीवारों पर कमल निशान बनाना प्रमुख है। इस मौके पर भाजपा के प्रदेश कार्यालय में प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश पार्टी का ध्वज लगाएंगे। इसके बाद प्रदेश कार्यालय के सभागार सहित सभी जिलों, मंडल के कार्यालयों, बूथ पर कार्यकर्ता ध्वज लगाकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा का संबोधन सुनेंगे। सीएम Hemant ने मुख्य न्यायाधीश से की मुलाकात। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने बुधवार को मोराबादी के राजकीय अतिथिशाला में Jharkhand हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश संजय मिश्रा से मुलाकात की। इस मौके पर धुरवा के नवनिर्मित Jharkhand उच्च न्यायालय के आधारभूत संरचना समेत कई मुद्दों पर चर्चा हुई। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने इस मुलाकात के बारे में ट्वीट करके जानकारी दी है। मुख्यमंत्री ने इस मौके पर अतिरिक्त उच्च न्यायालय एवं अधीनस्थ न्यायालयों के आधारभूत संरचना और मानव बल की उपलब्धता पर भी विचार विमर्श किया गया। इनके अलावा इस मुलाकात में समय पर मामलों को निपटारे पर भी बल दिया गया। राष्ट्रपति ने जानुम सिंह सोय को पद्मश्री से किया सम्मानित। घाटशिला निवासी डॉक्टर जानुम सिंह सोय ने बुधवार को नई दिल्ली में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से पद्मश्री सम्मान ग्रहण किया है। इस पुरस्कार की घोषणा इसी साल गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर हुई थी। इन्हें यह सम्मान को भाषा साहित्य के क्षेत्र में उत्कृष्ट सेवा कार्य के लिए प्रदान किया गया। कोल्हान विश्वविद्यालय के पूर्व प्रोफेसर डॉक्टर सोय का जन्म 8 अगस्त 1950 को पश्चिमी सिंहभूम जिला के तांतनगर के मातकोमहातु गांव में हुआ था। सोय कोल्हान विश्वविद्यालय में रीडर के पद से सेवानिवृत्त होने के बाद घाटशिला जाकर बस गए हैं। इस अवसर पर बहत्तर वर्षीय डॉक्टर जानुम सिंह सोय ने कहा है कि यह मेरे साथ साथ हो समाज के लिए भी गर्व की बात है। आकांक्षा के जरिए सरकारी स्कूलों के बच्चों के सपनों को भी मिलेगी उड़ान। हजारीबाग जिले के सरकारी स्कूल में अध्ययनरत विद्यार्थियों को भी मेडिकल, इंजीनियरिंग एवं क्लेट परीक्षा की तैयारी में मदद मिलेगी। गरीब, असहाय एवं निर्धन परिवार के विद्यार्थी भी अपने सपने पूरा करने की उड़ान भरेंगे। जी हां, बता दें, आकांक्षा 2023 प्रवेश परीक्षा में हजारीबाग जिले से अठारह सौ पचहत्तर विद्यार्थियों ने भाग लिया है। राज्य स्तर पर सफल होने वाले विद्यार्थियों को Jharkhand सरकार अपने खर्च पर मेडिकल, इंजीनियरिंग एवं क्लैट की तैयारी कराएगी। मेडिकल, इंजीनियरिंग एवं क्लैट के लिए राज्य पर 50-50 मिलाकर कुल 150 सीटें निर्धारित की गई है। परीक्षा में दसवीं के विद्यार्थी ने भाग लिया है। वार्षिक मैट्रिक परीक्षा संपन्न के तुरंत बाद 2 अप्रैल को विद्यार्थियों ने आकांक्षा प्रवेश परीक्षा में शामिल हुए हैं।
पलामू से पाँच लाख का इनामी माओवादी ननकुरिया गिरफ्तार। नक्सलियों के खिलाफ अभियान में पलामू पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली है। गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस ने पांकी थाना क्षेत्र से माओवादी नक्सली संगठन के एरिया सब जोनल कमांडर और पाँच लाख का इनामी नक्सली नंद किशोर यादव उर्फ ननकुरिया को गिरफ्तार किया है। पुलिस अधीक्षक चंदन कुमार सिन्हा ने बताया कि घायल अवस्था में इलाज कराने के दौरान नक्सली नंद किशोर यादव को गिरफ्तार किया गया। नक्सली नंद किशोर की पेट में गोली लगी है, जिसका वो इलाज करवा रहा था। पलामू एसपी चंदर सिन्हा के नेतृत्व में पुलिस की एक टीम गठित कर इसकी गिरफ्तारी की गई है। गुमला पुलिस को पैसे से भरे पाँच बैग मिले। गुमला पुलिस ने एक युवक को पैसे से भरे बैग के साथ हिरासत में ले लिया है। पाँच बैग है, इसमें चार बड़ा बैग व एक छोटा बैग है। बैग में पाँच से सात करोड़ रुपए होने की संभावना है। गुमला थाना की पुलिस ने राउरकेला निवासी मोहम्मद फरीद को हिरासत में लेकर बुधवार की सुबह से लेकर देर शाम तक पूछताछ करती रही। फरीद के दो दोस्त मोहम्मद कैफ व मोहम्मद कादिर की पुलिस तलाश कर रही है। ये दोनों युवक गुप्ता बस से बीच रास्ते में ही उतरकर भाग गए। पुलिस के अनुसार मोहम्मद फरीद अपने दो साथियों के साथ दिल्ली से बाई रोड बस से निकला था। पीएम नरेंद्र मोदी से मिले लोहरदगा सांसद सुदर्शन भगत। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से लोहरदगा संसदीय क्षेत्र के सांसद सुदर्शन भगत ने बुधवार को सांसद भवन कार्यालय में मुलाकात की। मुलाकात के दौरान संसद ने प्रधानमंत्री को गुमला जिले के डुमरी में स्थापित प्राचीनतम शिव मंदिर बाबा टांगीनाथ का चित्र भेंट किया, जिस पर प्रधानमंत्री अत्यंत स्नेह मार्गदर्शन प्राप्त हुए और गुमला लोहरदगा संसदीय क्षेत्र के हालचाल जाना। प्रधानमंत्री द्वारा सांसद सुदर्शन भगत से संसदीय क्षेत्र में केंद्र की योजनाओं सहित संपूर्ण विकास योजनाओं की जानकारी ली। टाटा मोटर्स के सेवानिवृत्त कर्मचारी तीन मई को करेंगे भूख हड़ताल। टाटा मोटर्स से सेवानिवृत्त कर्मचारियों ने तीन मई को टाटा मोटर्स कंपनी गेट के समक्ष भूख हड़ताल पर बैठने की चेतावनी दी है। बुधवार को इंजन पार्क में सेवानिवृत्त कर्मी सह यूनियन के पूर्व प्रवक्ता संतोष सिंह के नेतृत्व में बैठक हुई। इस बैठक में पेंशन और मेडिकल सुविधा को लेकर चर्चा की गई। इसके बाद नारेबाजी करते हुए सेवानिवृत्त कर्मी टाटा मोटर्स कंपनी गेट पहुँचे और सिक्योरिटी डिपार्टमेंट के सीनियर मैनेजर विशाल सिंह के माध्यम से टाटा मोटर्स के प्लांट हेड के नाम ज्ञापन सौंपा। जैक बोर्ड दसवीं बारहवीं रिजल्ट जून में। जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो ने कहा है कि मई महीने में टेबुलेशन कार्य पूरा होने के बाद जून में रिजल्ट घोषित कर दी जाएगी। टेबुलेशन का कार्य जैक में ही होगा, इसके लिए तैयारियाँ शुरू कर दी गई है और इस दौरान किसी तरह की गड़बड़ी न हो इसके लिए भी एहतियात बरतने का निर्देश दिया गया है। बता दें, चौदह मार्च से पाँच अप्रैल तक चली मैट्रिक इंटर की परीक्षा में करीब आठ लाख विद्यार्थी शामिल हुए थे, जिसके लिए Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के द्वारा राज्य भर के सभी जिलों में परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। इस साल मैट्रिक की परीक्षा में शामिल होने के लिए चार लाख तैंतीस हज़ार सात सौ अठारह परीक्षार्थी ने फॉर्म भरा था। परीक्षा के लिए बारह सौ इकतालीस परीक्षा केंद्र बनाए गए थे। धन्यवाद।